आज मैं अपने बेटे को हिस्ट्री का 1857 का रिवोल्ट पढ़ा रहा था, जो कि स्टैंडर्ड एट्थ के हिस्ट्री के सिलेबस में है। जिस तरह से वो लिखा गया है, वो कभी भी वो बात नहीं बयां कर पाता कि ये भारत का पहला आज़ादी का आंदोलन था। ये भारत का पहला आंदोलन था जहाँ हमने अंग्रेज़ों को खदेड़ भगा दिया था और लगभग छः महीने तक भारत में कोई अंग्रेज़ नहीं थे, देश आधा आज़ाद हो गया था। ये कभी नहीं बता पाता किस तरह हिंदू मुसलमान इकट्ठे होकर लड़े थे। ये नहीं बता पाता है कि नारी शक्ति, चाहे वो लक्ष्मीबाई हो, झनकारी बाई हो, किट्टूर चिन्नम्मा हो, किस तरह से इन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया था, ये बिल्कुल नहीं बता पाता। तो ज़रूरी ये है कि 1857 का रिवोल्ट, जो कि भारत की पहली स्वतंत्रता का संग्राम माना जाता है, उसे ढंग से सुना जाए। जब तक शेर अपनी कहानी खुद नहीं लिखता या बयां करता, तब तक शिकारी हीरो। तो अब शिकारी को हीरो नहीं बनने देंगे जैसे किताब में बनने दिया गया। इसलिए सुने दस मिनट का ये बात, और मुझे लगा कि बोलना ज़रूरी है। हम सब जानते हैं कि अंग्रेज़ आए थे यहाँ ट्रेडर्स बन के, व्यापारी बन के, और जहांगीर ने यूँ फेंक के दिया था, लो कर लो ट्रेडिंग यहाँ वहाँ। वही सौ साल के अंदर सब्सिडरी अलायंस लगा दिए थे, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लगा दिए थे, पैरामाउंसी का सिद्धांत लगा दिए थे, जिसके चलते अब जो हमारे राजा थे, ज़मींदार थे, नवाब थे, वो अपना आर्मी नहीं मेंटेन कर पाते। ब्रिटिशर्स उनके जगह आर्मी मेंटेन करते और कुछ पेंशन दिया करते थे। यानी कि कमज़ोरी हो गई थी, उनके रियासतें लेना शुरू कर दिया था ब्रिटिशर्स ने। तो राजा रजवाड़े, नवाब, ज़मींदार सारे के सारे दुखी चल रहे थे। तो ऊपर का सेक्शन दुखी हुआ, नीचे चूंकि टैक्स कलेक्ट करते थे ब्रिटिशर्स, इसलिए ज़बरदस्ती किसानों को क्या कर, किया करते थे, नील, इंडिगो, अफीम ये उगाने के लिए बोलते थे। तो हर गांव जो कि सेल्फ सफिशिएंट हुआ करता था, खाद्यान्न में, तेल में, कपास में, कपड़े में, सारा ध्वंस कर दिया। तो इसलिए बड़ी गरीबी हो गई थी नीचे के तबके में। तो यहाँ मजदूर और किसान जो कि नब्बे परसेंट थे वो दुखी, राजा रजवाड़े दुखी, और यहाँ बीच में जो आर्मी में लोग थे हमारे, लगभग ढाई लाख लोग थे जो कि आर्मी में भर्ती हो गए थे, वहाँ भी लोग दुखी होना शुरू किए थे, क्योंकि आर्मी में आने के बाद ब्रिटिशर्स बोलते थे ठीक है तो हिंदू है चुटिया काटो, मुसलमान है दाढ़ी काटो, टोपी हटाओ, यूनिफॉर्म में आओ। और जो बात नाराज़गी सबसे ज़्यादा बढ़ा गई और 1857 का जो रिवोल्ट ट्रिगर हो गया वो था एनफील्ड P53 rifle में भरा जाने वाला गोली। ये जो बुलेट था, इस बुलेट का कमाल हो गया, जिसके चलते सारी कहानी शुरू हुई। हालांकि गर्मी तो बढ़ गई थी। एक दिन कुछ हुआ यूं कि मंगल पांडे 1856 में मंगल पांडे, जो कि एक ब्राह्मण है, मंगल पांडे बैरकपुर की छावनी में पोस्टेड था, जो कि बंगाल में आज के डेट में हुगली की नदी से पानी भर के ला रहा था कि भाई पूजा करेगा और खाना बनाएगा। तब तक क्या हुआ कि एक खलासी जो कि नीचे जात का था, वो आके बोला कि भाई पानी पिला जाओ मुझे। मंगल पांडे बोला कि देख भाई पानी तो मैं तुमको पिला जाऊँ, लेकिन अभी इसको पूजा करने ले जा रहा हूँ, वापस मुझे पानी भर, भरने के लिए जाना पड़ेगा। तो खलासी ने मजाक करते हुए या, या टोन मारते हुए बोला कि हाँ ये सब चीज़ तुमको यहीं याद आता है पांडे जी, वहाँ गाय की मांस, गाय का चर्बी तुम पिलाया जा रहा है, वो तुम पी रहे हो, कारतूस छिल रहे हो और एनफील्ड पी 53 राइफल के अंदर भर भी रहे हो, वो सब सब चलता है। मंगल पांडे नाराज़ हो गया। उस दिन 9 बजे जब परेड होना शुरू हुआ और मेजर ह्यूस्टन घोड़े पे बैठ के आए सामने, तो मंगल पांडे सीधे पूछता है ह्यूस्टन से, क्या इसके अंदर गाय की चर्बी, सुअर की चर्बी है? मेजर ह्यूस्टन ने ना बोला, ना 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 नुकुर किया, टाल मटोल किया। दोबारा पूछा मंगल पांडे ने, गाय की चर्बी है इसके अंदर? मेजर ह्यूस्टन ने कुछ नहीं बोला, तो सीधा दाग दिया गोली, मेजर ह्यूस्टन धराशायी। उसको सुनकर मेजर वॉग पीछे पीछे दौड़कर आया घोड़े के ऊपर। घोड़े के ऊपर यूँ चढ़ता आ रहा था फिर अपना राइफल पिस्टल लेके। मंगल पांडे ने दूसरी गोली दाग दी, घोड़े को लग गई गोली, वॉग नीचे गिर गया और घसीटता हुआ मंगल पांडे की तरक, तर, तक आया। मंगल पांडे ने आओ दिखाना ताओ, जो बोनट पे बंदूक के लगी हुई थी छुरी, उसी से घूम घूम कर वॉग को मार दिया। साथ ही साथ उन्होंने क्या किया कि आसपास के जितने भी अंग्रेज सैनिक आए उनको पकड़ने के लिए, उनको भी मारा पीटा। देखा कि अरे साले इतने लोगों को मार दिया हमने, बचने का तो स्कोप नहीं है, इसलिए उन्होंने ये किया कि वही बंदूक ली, अपने सीने पे ताना और गोली मार दी। गोली तो लगी, आग भी लग गई कपड़े में, लेकिन वो बच गए। दस दिन के अंदर हो गया कोर्ट मार्शल। ये कोर्ट मार्शल देखकर बाकी भारतीय सैनिकों को लगा कि अरे ऐसा हरकत तो हर किसी के साथ हो सकता है और अंग्रेज तो धर्मभ्रष्ट कर ही रहे हैं हमारा, इसलिए 1100 लगभग लोगों ने त्याग पत्र दे दिया और निकल आए। गंगे, गंगा के पास आया, हुगली में है ना, हुगली नदी जो है, वहाँ अपनी वर्दी फाड़ी, बाचेस फेंके और कसम खाई कि अंग्रेज़ों को हम रहने नहीं देंगे। और घूम घूम कर बताना शुरू किया अंग्रेज किस तरह से जुल्म करते हैं। उसी समय दयानंद सरस्वती जी भी बड़े एक्टिव थे और उनके भी जितने शिष्य थे वो भी मिल गए थे इनके साथ। इसलिए भारत में पहली बार विद्रोह ऑन लार्ज स्केल होना शुरू हो गया था। बैरकपुर के बाद दूसरी घटना जो घटी, जो मेजर घटना थी, वो थी मेरठ में। मेरठ में भी एक बड़ा कैंट हुआ करता, दो ही कैंट थे, मेरठ का कैंट और आगरा का कैंट। तो मेरठ में क्या हुआ कि 6 मई 1857 में आ, क्या हुआ कि लगभग 90 रंगरूटों ने, 90 सोल्जर्स ने मना कर दिया कि नहीं भाई ये कारतूस हम लोग नहीं लेंगे क्योंकि इसके अंदर गाय की चर्बी है। ये सुनकर ब्रिटिशर्स को आया गुस्सा, उन्होंने उनको बिल्कुल नंगा किया, बांधा और परेड करवाया। इनको बाकी लोगों ने देखा, गुस्सा भी आया, लेकिन किसी ने कुछ नहीं किया। बोलते हैं ना कि behind every successful man there is a woman. उस रात ये जितने भी सिपाही थे बाकी के, वो सारे के सारे गए खरीदारी करने के लिए। वहाँ मेरठ के बाज़ार में महिलाओं ने उनके ऊपर अपनी चूड़ियाँ फेंकी और दो तीन लोगों ने बिंदियाँ चिपका दी और बोला कि भाई तुम, तुम्हारे भाई नंगा किए गए तुम्हारे सामने और तुम ये कर रहे हो।
तुरंत बड़ा आक्रोश हो गया भारतीयों में और उन्होंने एक मीटिंग करने की सोची और लगभग 90 सैनिकों ने मीटिंग किया 9 मई को और बोला कि ना, इनको अंग्रेज़ों को अब ख़त्म कर दिया जाए। 10 मई संडे था। 10 मई संडे को अंग्रेज़ और एक काम करते थे कि वो धर्म परिवर्तन के लिए तरह तरह का कानून बना दिए थे, सुविधा कर दिए थे कि ईसाई बन जाओ तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। वो तरह तरह के कानून बनाते, उससे भी नाराज़गी थी। संडे के दिन हमारे यहाँ छुट्टी नहीं हुआ करती थी, हमारे यहाँ एकादशी के दिन या पर्वों के दिन छुट्टी हुआ करती थी। लेकिन लॉर्ड रिचर्ड वेल्सली ने 1798 में नियम बनाया कि संडे के दिन छुट्टी होगा क्योंकि लोग चर्च जाएँगे, और तब से आज तक संडे को छुट्टी मनाया जाता है क्योंकि लोग चर्च जाएँगे। तो उस दिन 10 मई को भी लोग चर्च गए हुए थे। मेरठ के जितने भी सेना थे, सैनिक थे, वो सारे के सारे उन लोगों ने चर्च को घेरा और आग लगा दी। महिलाएँ बच्चों को भी नहीं छोड़ा, उन्होंने आग में जला दिया। फिर वो सारे मेरठ के शहर में गए और घूम घूम कर खोज खोज के अंग्रेजों को मारना शुरू किया। शाम हो गई थी, अब बोले कि दिल्ली चलो। दिल्ली गए खच्चरों के ऊपर बैठकर, घोड़ों के ऊपर बैठकर पहुंचे बहादुर शाह जफर के पास लाल किला। बहादुर शाह जफर लगभग 83 इयर्स के हो गए थे, बूढ़े हो गए थे। बार बार सोचते थे कि हाँ भाई अंग्रेज़ों के, के विरुद्ध हम आ, मोर्चा खोले ना खोले, लेकिन जीनत महल उनकी एक बेगम थी, वो चाहती थी कि उनका बेटा राजा बन जाए उनके बाद, इसलिए बोलती थी कि ना लड़ने का ज़रूरत है। लेकिन उस दिन सारे के सारे विद्रोही पास आ गए थे, उनके सैनिक भी, बहादुर शाह जफर के मुगलिया सैनिक भी पास आ गए थे और बोलते कि नहीं आप सिर्फ फरमान जारू जारी करें और हम सब अपनी जान देने को तैयार हैं। तो बहादुर शाह जफर ने बोला कि मैं तो तुमको वेतन नहीं दे सकता हूँ। तो विद्रोही ने बोला कि हमें वेतन के लिए नहीं, मातृभूमि के लिए लड़ना, आप सिर्फ फरमान जारी करें ताकि हिंदुस्तान भर में लोग इस विद्रोह को एक्नॉलेज करें। बहादुर शाह जफर ने फरमान जारी किया, बड़े जिगर का बात है। इसलिए बहादुर शाह जफर को भी पहले स्वतंत्रता संग्राम के सैनिकों में गिना जाता है। बड़े जिगर का बात है। ब्रिटिशर्स के खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोली और पूरे उत्तर भारत में ये बात फैल गई और मार दौड़ खदेड़ के हम लोगों ने लगभग पंद्रह दिन में इक्यावन हज़ार तीन सौ सोलह अंग्रेज़ों को मार दिया था। और कुल अंग्रेज थे कितने भारत में? इक्यानवे इक्यानवे हज़ार, इक्यावन हज़ार fifty one thousand six hundred thirty. तो जो तीन सौ, दो, ढाई सौ, तीन सौ बच गए थे, वो कैसे बचे थे? वो अपने डायरी में लिखते हैं कि हमने अपने शरीर में कोयला पोत लिया था, कुछ लोगों ने साधु बन का रूप धारण कर लिया था, कुछ लोगों ने नागा बाबा बन, बन लिए थे, कुछ लोगों ने अपने शरीर, अपने कपड़ों को भगवा रंग लिया था और निकल लिए थे। उस चक्कर में ये दो सौ, ढाई सौ लगभग बच गए थे। यही घातक सा-, साबित हुआ हमारे लिए। ये धीरे-धीरे इंग्लैंड चले गए और इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स की एक जॉइंट मीटिंग की गई और तय किया गया कि भाई क्या किया जाए भारत को, क्योंकि भारत अगर इस तरह आज़ाद हो जाता है तो लगभग सत्तर और देश आज़ाद हो जाएंगे। दूसरा, भारत के पास इतना पैसा है, लॉर्ड क्लाइव लेके गया था ना 600 या 500 जहाज सोने चांदी में भर के, और वहाँ हाउस ऑफ कॉमन्स में बोला गया था अरे पूरा भारत लूट लाए क्या? लॉर्ड क्लाइव बोलता है कि नहीं, सिर्फ एक जगह कलकत्ते को लूट के लाया हूँ, यानी कि भारत को ऐसे ही सोने की चिड़िया नहीं बोली जाती। तो अंग्रेज छोड़ने के मूड में नहीं थे इसको। और दूसरा कि एक बड़ा तय हुआ कि भाई कैसे वापस लिया जाए।
भारत से उनकी आज़ादी वापस और कैसे गुलाम बनाया जाए। तो चर्चा में ये बात हुई कि नहीं भाई, हम अगर जाएँ उधर तो हमारे पास उतनी आर्मी नहीं है। आर्मी कितनी है हमारे पास? हमारे पास सैनिक चौंसठ हज़ार ही हैं। उस समय दुर्भाग्य से चाइना के खिलाफ कुछ सैनिक इकट्ठे किए जा रहे थे, वो तैयार थे और ईरान में एक जंग जीत लिया था ब्रिटिशर्स ने, तो वहाँ तैयार थे। तो ये दोनों मिलाकर चौंसठ चौंसठ हज़ार लगभग। तो कैसे किया जाए, कैसे किया जाए? तो विचार विमर्श जब हुआ तो वहाँ के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे विल्बर फोर्स, जिन्होंने कहा कि हम बात करते हैं, सौ साल हो चुके थे भारतवर्ष में लगभग अंग्रेज़ों को, तो वो बात किए उन अंग्रेज़ अधिकारियों से कि भाई क्या किया जाए। तो अंग्रेज़ अधिकारियों ने ये बोला कि हाँ, ऐसे कुछ चाटुकार राजा महाराजा ज़मींदार हैं जो कि चाहते हैं कि अंग्रेज़ वहाँ रहें, क्योंकि उनको दायित्व लेना नहीं पड़ता है। अंग्रेज़ दायित्व वहन करते हैं और लूटपाट नीचे करते हैं, ये राजा अय्याशी में रहते हैं। तो गिना गया कि कौन है वो राजा? दुर्भाग्य, पहला जो राजघराना जिसने कि इनविटेशन बाकायदा दिया वो है हमारा जीवाजी राव सिंधिया, सिंधिया का राजवंश। दूसरा पटियाला के राजा, तीसरा इस तरह से नॉर्थ के कई एक राजा, लगभग साठ राजा थे जिन्होंने इनविटेशन दे भेजा। और इस इनविटेशन दे भेजने के चक्कर में भारत जो कि आज़ाद था 10 मई से लेकर 19 सितंबर 1857 तक, वापस अंग्रेज़ धीरे धीरे आना शुरू किए। गली कूचों में घुसे, मार काट मचाया उन लोगों ने, बड़े बेरहमी से मारा है लोगों को। दस्तावेज बताते हैं कि मार के लाशों को वहीं छोड़ जाते हैं। बिठूर में ऐसा बताया था कि चौबीस हज़ार की आबादी थी, चौबीस हज़ार तीन महीने से लेकर चौरानवे साल तक के बूढ़े हर किसी को उन्होंने मारा और उदाहरण के लिए छोड़ गए। महिलाओं के साथ इतना अत्याचार किया, ये सारा का सारा चीज़ बताया नहीं जाता। ये नहीं बताया जाता कि हमारे ये जो साठ नमक हराम गद्दार देशद्रोही राजा थे, इन लोगों ने ब्रिटिशर्स को वापस बुलाया। इसलिए 1857 का जो म्यूटिनी था, जहाँ की अंग्रेज़ को हम लात मारकर बाहर भगा दिए थे, वो वापस हमारे ऊपर आ गए। इस दुर्भाग्य को सही तरीके से बताना चाहिए ताकि अगली बार हम ये गलती ना करें और अपने देश अपने भाइयों के खिलाफ ना जाएं। बाकी 1857 में रानी लक्ष्मीबाई किस तरह लड़ी, तात्या टोपे किस तरह लड़े, बहादुर शाह जफ़र की बहादुरी क्या थी, झलकारी बाई की बहादुरी क्या थी, और अजीज़न बाई, हर किसी ने लगभग वैश्या थी लेकिन लगभग 400 वैश्याओं के साथ मिलकर गोलों में बारूद भरने का काम उन्होंने किया। और लिखते हैं अंग्रेज़ अधिकारी, लिखते हैं जनरल नील लिखते हैं अपने दस्तावेज़ों में कि किस तरह से बड़े बहादुरी के साथ लड़ा गया चीज़ और किस तरह से बर्बरता की उन्होंने उसके बाद भारतीय लोगों के साथ। 1857 का रिवोल्ट था जिसके चलते अब ईस्ट इंडिया कंपनी हट गई थी और क्वीन विक्टोरिया ने डायरेक्टली शासन ले लिया था भारत के ऊपर और कानून बनाने शुरू कर दिए थे जिसके ऊपर भारत गवर्न होगा, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी हट गई थी 1857 के रिवोल्ट के बाद। क्वीन विक्टोरिया ने डायरेक्ट कंट्रोल ले लिया था और कानून बनाए थे, तो वही Indian police act, income tax का एक्ट, इस तरह से लगभग चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस कानून उस समय के जो थे, जो अधिकांश अभी भी टिके हुए हैं, वो तब के कानून हैं। और ये कानून बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी थी क्योंकि भारत को गुलाम फिर रखना था 200 साल के लिए, और हमारे अपने लोगों के चलते अंग्रेज़ फिर सक्सेसफुल हुए। इस तरह 1857 का जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, वाकई में पहली आज़ादी की लड़ाई थी जहाँ की हमने अंग्रेज़ों को भगा दिया था, पर अपने खुद के लोगों के चलते वापस हार गए। इस तरह 1857 की कहानी ख़त्म हुई और भारत के आज़ादी का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है ये। धन्यवाद।